Hello everyone and welcome back to second lecture of gyroscope. Last class में हमने ये डिस्कस किया था कि किसी भी फिजिकल सिस्टम में gyroscope को विजुअलाइज कैसे करना है। लास्ट क्लास में हमने ये वाला एग्जांपल लेकर ये अंडरस्टैंड किया था कि अगर ये एक डिस्क किसी सर्कुलर बार पर माउंटेड है और उस पूरे सर्कुलर बार को हमने दोनों एंड से स्प्रिंग से सस्पेंड कर रखा है, so if the disc is rotating and mounted on this circular bar, अब क्या होगा कि ये सिस्टम अगर मैं इसे कुछ भी हाथ नहीं लगा रहा हूं, नहीं इसे डिस्टर्ब कर रहा हूं, it will be remain in its original state और ये डिस्क रोटेट करता रहेगा। सपोज करो मैं इस पूरे सिस्टम को इस वर्टिकल एक्सिस के अबाउट एक रोटेशन देना चाह रहा हूं, means I am trying to move point A in the outward direction और पॉइंट बी को मुझे अंदर की तरफ मूव करना है। ये मेरा इंटेंशन है, मैं ऐसा करना चाहता हूं। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पर एक कपल प्रोवाइड करता हूं, इंस्टेड ऑफ ये ए और बी हॉरिजॉन्टल प्लेन में अंदर बाहर मूव करे, मुझे इस थर्ड जेड एक्सिस के अबाउट एक रोटेशन मिलता है और पॉइंट ए और बी वर्टिकल प्लेन में मूव करते हैं। तो this is your gyroscopic effect. मतलब ये हुआ कि आप किसी एक पर्टिकुलर एक्सिस के अबाउट कुछ इनपुट कपल प्रोवाइड करते हैं और आपको जो आउटपुट कपल मिलता है वो उससे जस्ट परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट मिलता है। तो यहाँ पर आपका जो एक्स एक्सिस है इसे हम Axis of spin कहते हैं। वाई एक्सिस जो है जिस पर मैंने एक इनपुट कपल दिया है इसे Axis of precession कहते हैं। और जो थर्ड एक्सिस है जिसके अबाउट मुझे अल्टीमेट फाइनल इफेक्ट मिल रहा है, this is actually your axis of gyroscopic couple. ये बेसिक एग्जांपल हम लास्ट क्लास में कंप्लीट कर चुके हैं। आज की क्लास में बेसिकली हमें ये समझना है कि ये जो z axis के अबाउट मुझे कपल मिलने वाला है ये क्लॉकवाइज होगा या काउंटर क्लॉकवाइज होगा। That means gyroscope का सबसे क्रिटिकल पॉइंट है gyroscopic couple की डायरेक्शन कैलकुलेट करना, पर उसके साथ हमें gyroscopic couple का मैग्नीट्यूड भी कैलकुलेट करना होता है। और मैग्नीट्यूड का एक बहुत ही सिंपल फॉर्मूला होता है, the couple value is I omega omega P. अब यहाँ पर ये तीनों वैल्यू क्या है हम सिक्वेंशियली समझते हैं। सपोज करिए आपके पास एक डिस्क है जिसका moment of inertia, polar moment of inertia I है। अगर ये डिस्क एक्स एक्सिस के अबाउट ओमेगा से रोटेट कर रही है, मतलब जो स्पिनिंग एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है। अब अगर मैं इस पूरे सिस्टम को इस वाई एक्सिस के अबाउट एक रोटेशन दे रहा हूँ और उस रोटेशन की एंगुलर वेलोसिटी को अगर मैं ओमेगा पी से डिनोट करता हूँ तो जो gyroscopic couple मुझे z axis के अबाउट मिलने वाला है उसका magnitude I omega omega P होता है। इसका डेरिवेशन बहुत ही सिंपल है, सबसीक्वेंट लेक्चर में हम उसका भी हाईलाइट लेंगे, but at this point magnitude निकालना कोई बहुत बड़ी डील नहीं है। You only need the I value, omega value and omega P value, जो हमेशा क्वेश्चन में गिवन होती है। इंपॉर्टेंट चीज है हमें ये समझना कि ये जो z axis के अबाउट मुझे कपल मिल रहा है ये क्लॉकवाइज होगा या काउंटर क्लॉकवाइज होगा। ओके, इस स्टेज पे ये भी समझ लीजिए कि जैसे मैंने यहाँ पर ये precession y axis के अबाउट दिया, देर में भी एक कंडीशन कि आपके पास जो डिस्क रोटेट कर रहा है उसको आप y की बजाय z के अबाउट एक precession देना चाहते हैं। What I, what I want to convey कि अगर आपके पास फिर से पहले जैसा ही सिस्टम है लेकिन और आपका डिस्क जो है वो डिस्क ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है और इस वक्त मैं इसे z axis के अबाउट रोटेट करना चाहता हूँ, मतलब ये पूरी इंटायर फ्रेम को z axis के अबाउट रोटेट करना चाहता हूँ। What I will get, I will get a gyroscopic couple about the y axis. तो ये यहाँ पर मेरा हो जाएगा ओमेगा precession और इस जगह मुझे gyroscopic couple मिलेगा जिसका नेट मैग्नीट्यूड होगा आई ओमेगा ओमेगा पी। तो फॉर्मूले के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सिर्फ एक छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है जिसकी वैल्यू है I omega omega P. Now we will see कि अगर मुझे कपल की डायरेक्शन कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हमें क्या-क्या पता होना चाहिए। जो सबसे पहले चीज हमें पता होना चाहिए that is how we get the direction of angular velocity. यहाँ डायरेक्शन से मेरा मतलब है कि अगर आपको एंगुलर वेलोसिटी का वेक्टर बनाना है तो एंगुलर वेलोसिटी का वेक्टर आप किस तरह से ड्रॉ करते हैं। प्लीज अंडरस्टैंड, सपोज करिए आपके पास एक सर्कुलर बॉडी है और वो सर्कुलर बॉडी रोटेट कर रही है एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से। If I am looking the body from this point, तो ये मेरे लिए व्यू पॉइंट हो गया, और अगर यहाँ से देखने पर ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है, इस केस में इसका जो वेक्टर हम ड्रॉ करते हैं, दो कंडीशन वेक्टर के लिए हमें याद रखना है। कंडीशन वन, जो वेक्टर का डायरेक्शन होगा, that means जो उसका एरो होगा वो इसी एक्सिस के अलोंग होगा। अगर ये एक्स एक्सिस है तो इसका जो एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर होगा वो इस लाइन के अलोंग ही मुझे ड्रॉ करना है। लेकिन मेरे लिए क्वेश्चन है कि एरो जो है वो टुवर्ड्स लेफ्ट साइड में लगाना है या राइट साइड में लगाना है। इसके लिए आप लोग या तो right hand thumb rule use कर सकते हैं या फिर आप इसके लिए स्क्रू रूल यूज कर सकते हैं।
I generally prefer screw rule और स्क्रू रूल का सीधा सा लॉजिक है कि जिस डायरेक्शन में आपका डिस्क या सर्कुलर कंपोनेंट रोटेट कर रहा है उसी डायरेक्शन में अगर हम स्क्रू को रोटेट करेंगे तो स्क्रू किस तरफ मूव करेगा। नॉर्मली हमें ये बात याद रखना चाहिए कि एक स्क्रू को जब हम क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं तो क्लॉकवाइज रोटेट करने पर स्क्रू फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। प्लीज अगर आप लोगों ने कभी किसी स्क्रू को यूज नहीं किया है, आपका एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप इसे याद रखिए कि जब हम स्क्रू को क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं तो स्क्रू जो होता है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। और इसके एग्जैक्टली अपोजिट अगर हम स्क्रू को काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करते हैं तो स्क्रू जो होता है वो बैकवर्ड मूव करता है। तो गिवन केस में अगर इस तरफ से देखने पर ये क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, इसका मतलब मुझे स्क्रू किस डायरेक्शन में रोटेट करना है, मुझे स्क्रू को भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करना है। और अगर मैं स्क्रू को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता हूं तो वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करने वाला है। बेस्ड ऑन दिस एनालिसिस हमें ये पता लगता है कि जो एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर होगा वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगा। और अगर हम इसमें ग्राफिकल प्रेजेंटेशन देखते हैं तो ये जो लेंथ ऑफ एरो होता है ये मुझे एंगुलर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड देता है। लेकिन हम कभी ग्राफिकल नहीं करते हैं, हमें इस डायग्राम की जरूरत सिर्फ होती है क्योंकि हमें gyroscopic couple की डायरेक्शन कैलकुलेट करना होता है। ऑन दी अदर हैंड अगर यहां से देखने पर ये डिस्क काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता तो इसका एग्जैक्टली अपोजिट होता और इसका जो एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर होता वो बैकवर्ड डायरेक्शन में बनता और बनता इसी लाइन के अलोंग। अगर हम दो तीन छोटे छोटे एग्जांपल लेकर एक बार और एंगुलर वेलोसिटी को अंडरस्टैंड करें, सपोज करो ये थ्री डायमेंशनल फिगर हमने लिया और यहाँ पर ये एक्स एक्सिस के अलावा अलोंग आपका डिस्क रोटेट कर रहा है और ये काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। If I am looking the disc from this point, the disc is rotating, ये मेरे लिए व्यू पॉइंट है और ये काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। तो काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर ये रोटेट कर रहा है तो दो चीजें हैं, एक तो angular velocity vector X axis के अलोंग बनने वाला है और एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन क्या होगी, बैकवर्ड। बैकवर्ड किसके रेफरेंस में, बैकवर्ड व्यू पॉइंट के रेफरेंस में, मतलब जो स्क्रू है वो व्यू, व्यू जहां भी व्यूअर खड़ा है उसकी तरफ आने वाला है। तो this is the direction of your angular velocity. एक और एग्जांपल लेते हैं कि अगर आपके पास फिर से एक थ्री डायमेंशनल फ्रेम है और यहाँ पर इस बार आपका डिस्क जो है वो इस एक्सिस के अबाउट माउंटेड है। Suppose this is your Z axis and from when I look from this point.
ये जो डिस्क है ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है विथ एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा। तो इसका जो एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर मुझे ड्रॉ करना है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में और वो नेगेटिव जेड डायरेक्शन में बनने वाला है, because this is the forward direction when I am looking from this point. इसी तरह से अगर मैं यहां से देख रहा हूं और ये जो डिस्क है यहां से देखने पर मुझे काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट होता हुआ नजर आ रहा है, तो इसका जो वेक्टर होगा वो व्यू पॉइंट के करस्पॉन्डिंग कैसा आने वाला है, it is rotating in the counter clockwise direction. मतलब आप व्यू पॉइंट पे खड़े होकर अगर स्क्रू को रोटेट करते हैं तो वो बैकवर्ड मूव करेगा। बैकवर्ड मूव करेगा मतलब इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी का वेक्टर होगा वो इस तरह से डिफाइन होने वाला है। आई होप ये बेसिक एग्जांपल से आपको इतना अंडरस्टैंडिंग हो गया कि एक एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर को हम कैसे ड्रॉ करते हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हमारा यहाँ पर है कि ये जो gyroscopic couple सिस्टम में होता है ये एक्चुअली एग्जिस्ट क्यों करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास एक थ्री डायमेंशनल फ्रेम है, ये मैंने एक थ्री डायमेंशनल फ्रेम यहाँ पर ड्रॉ कर दिया। अगर इसको और थोड़ा सा विजुअलाइज करना है तो we will make the horizontal plane and then we will make the vertical plane, but the diagram will become more complicated, तो हम उसको सिंपल रखना चाहते हैं। तो ये एक फ्रेम है जिसमें ये एक्स डायरेक्शन है, लेट्स ये वाई डायरेक्शन है और ये जेड डायरेक्शन है। अब अगर मेरे पास कोई रोटेटिंग कंपोनेंट है, सो आई कैन अंडरस्टैंड कि उसमें उसका एक एंगुलर मोमेंटम होगा। आपका angular momentum, if I am denoting the angular momentum by P, I can write that the torque will be what? Torque will be rate of change of angular momentum. ये एक formula हमें पहले से पता है। दूसरा एंगुलर मोमेंटम का formula क्या होता है, तो आप we can write that the angular momentum is what? I and omega, where I is the moment of inertia और ओमेगा जो भी किसी कंपोनेंट है, सपोज करिए आपके पास एक सर्कुलर डिस्क है जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया I है और ये circular disc omega angular velocity से रोटेट कर रही है, तो इसका एंगुलर मोमेंटम कितना होगा? इसका एंगुलर मोमेंटम आई ओमेगा रहने वाला है। और अगर मैं इस रेट, इस एंगुलर मोमेंटम को चेंज करता हूं, आपको समझना होगा कि अगर आपको किसी सिस्टम के एंगुलर मोमेंटम को चेंज करना है तो डेफिनेटली आप क्या करेंगे, आप उस सिस्टम पर टॉर्क अप्लाई करेंगे। कई बार हम कहते हैं कि टॉर्क हम अप्लाई नहीं कर रहे, हम इस पर एक टेंजेंशियल फोर्स अप्लाई कर रहे हैं ना, डजेंट मेक एनी डिफरेंस। अगर आप टेंजेंशियल फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और आपको सर्कुलर मेंबर की रेडियस पता है, तो आपको पता है कि जो टॉर्क आप सिस्टम में इंट्रोड्यूस कर रहे हो उसका मैग्नीट्यूड एफ इंटू आर है।
और जब भी हम किसी सिस्टम पर कुछ टॉर्क अप्लाई करते हैं, सिस्टम में एंगुलर मोमेंटम चेंज होता है। सो इन दिस केस जैसे ही मैं इस पे एक टॉर्क अप्लाई करूँगा, इसकी एंगुलर वेलोसिटी में कुछ चेंज होगा। वो डिपेंड करता है कि मैंने फोर्स लगाया जो एंगुलर वेलोसिटी को इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैंने अगर इस पे कोई फोर्स लगाया और उसकी एंगुलर वेलोसिटी इंक्रीज होके ओमेगा प्लस डेल्टा ओमेगा हो गई, तो जो rate of change of angular momentum होगा वो कितना होने वाला है। So I can write that I omega plus delta omega आपका फाइनल एंगुलर मोमेंटम है और आई ओमेगा आपका इनिशियल एंगुलर मोमेंटम है। तो इन दोनों का डिफरेंस आपको चेंज इन एंगुलर मोमेंटम देगा और अगर आप उसमें टाइम से डिवाइड कर देते हैं तो आपको आपका जो भी रिएक्टिंग कपल है या एक्टिंग कपल है वो पता चल जाएगा। तो ये एक बहुत ही बेसिक physics का फंडा होता है कि किसी भी रोटेटिंग कंपोनेंट में एक एंगुलर मोमेंटम होता है। अब होता क्या है gyroscopic couple में? gyroscopic couple में अगर आपके पास एक डिस्क है और अगर वो सपोज एक्स एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है and let this is the angular velocity vector of this omega, मैंने ये एज्यूम कर लिया कि ये मेरे लिए व्यू पॉइंट है और यहाँ से देखने पर ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है। तो based on my understanding of direction of angular velocity हमने ये एंगुलर वेलोसिटी का वेक्टर ड्रॉ कर दिया। अब सपोज करो मैं इस पूरे सिस्टम को वाई एक्सिस के अबाउट ओमेगा पी से रोटेट कर रहा हूं, तो किसी गिवन इंस्टेंट ऑफ टाइम में ये एक्स एक्सिस इस हॉरिजॉन्टल प्लेन में रोटेट करेगा, जेड एक्सिस भी इधर आना चाहेगा। तो for a given instant of time suppose करिए एक्स एक्सिस ने इस डायरेक्शन में एक डेल्टा थीटा से रोटेशन कर लिया। इस रोटेशन की वजह से जो डिस्क है उसकी पोजीशन भी अब चेंज हो गई। अगर मैं इस वक्त इसका एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर ड्रॉ करता हूं तो यहां से ये भी क्लॉकवाइज है, मतलब जो स्क्रू होगा वो फॉरवर्ड ही जाने वाला है, तो इसका एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर इस डायरेक्शन में आएगा। अगर मैं दोनों एंगुलर वेलोसिटी को एक साथ ड्रॉ करता हूं तो ये मेरे लिए लेटेस्ट एंगुलर वेलोसिटी का डायरेक्शन हो गया और ये मेरे लिए इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी का डायरेक्शन हो गया। Now please listen very carefully, अगर मैं इन दोनों एंगुलर वेलोसिटी वेक्टर से चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी निकालूं तो क्या आपको लगता है कि एक्स डायरेक्शन में कोई एंगुलर वेलोसिटी में चेंज हुआ है या जेड डायरेक्शन में कोई एंगुलर वेलोसिटी में चेंज हुआ है? लेट्स सी. सपोज ये मेरे लिए एंगुलर वेलोसिटी है एक्स डायरेक्शन की जो ओमेगा है। बाद में जब मैंने इसको रोटेट करा तो this is the angular velocity जो चेंज्ड एंगुलर वेलोसिटी है। अब अगर मैं यहाँ पर इससे एक वर्टिकल ड्रॉ करके देखूँ और वेक्टर की टर्म में अगर मैं समझूं तो जो एक्स डायरेक्शन में इस एंगुलर वेलोसिटी का कंपोनेंट अब रह गया है वो इतना है, Suppose this is delta theta, तो यहाँ अगर हम सिंपल कंपोनेंट ऑफ फोर्स की फिलोसफी लगाकर चेक करें तो जो change in angular velocity along x direction आया है उसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, उसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा फाइनल एंगुलर वेलोसिटी हो गई ओमेगा कॉस डेल्टा थीटा और इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी थी ओमेगा। इसी तरह से अगर मैं जो अनदर डायरेक्शन है, और प्लीज यहाँ पर आप थ्री डायमेंशनल फिगर को देखकर इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि जो एंगुलर वेलोसिटी के दो कंपोनेंट है, एक हम इस एक्सिस के अलोंग निकाल रहे हैं जो हमारे लिए z के अलोंग वाला एक्सिस है, डोंट कंसिडर प्लस और माइनस z, सिर्फ इतना समझिए कि इस एंगुलर वेलोसिटी का एक कंपोनेंट z में आने वाला है और दूसरा कंपोनेंट x डायरेक्शन में आने वाला है। वाई? क्योंकि हमने इस पूरे एक्सिस को हॉरिजॉन्टल प्लेन में रोटेट किया है। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी हुआ है that is omega cos delta theta minus omega, where delta theta is the small angular rotation. वैसे ही अगर मैं omega delta, omega z calculate करता हूं तो उस डायरेक्शन में मुझे मिलने वाला है ओमेगा साइन डेल्टा थीटा, क्योंकि उस डायरेक्शन में पहले कोई एंगुलर वेलोसिटी का कंपोनेंट था ही नहीं। Based on these two angular velocity I can define that change in angular momentum along x और change in angular momentum along z। ये दोनों वैल्यू मैं यहाँ कैलकुलेट कर सकता हूँ, but at this point if I am assuming that delta theta is very very small, I can simply replace जो cos delta theta है इसको हम 1 लिख सकते हैं और जो sin डेल्टा थीटा है इसको हम सिंपल डेल्टा थीटा से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने cos डेल्टा थीटा को 1 लिखा, ये पूरा फैक्टर 0 होने वाला है और change in angular momentum along S x is approximately 0, but change in angular momentum along z direction आपके पास ओमेगा डेल्टा थीटा आने वाला है। यही चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी जो z डायरेक्शन में आपको मिल रहा है, इसका जो रिएक्टिंग पार्ट होगा, प्लीज आप अंडरस्टैंड करिए कि rate of change of angular momentum is the torque, मतलब आपने सिस्टम पर कोई अप्लाई किया होगा टॉर्क जिसकी वजह से एंगुलर मोमेंटम में चेंज हुआ और based on the Newton's third law आपको उसका रिएक्शन मिलने वाला है। यहाँ पर आपने अप्लाइड टॉर्क जो था, instead of applying in the z direction आपने उसको किसके अबाउट लगाया था, आपका अप्लाइड टॉर्क जो था वो आपने वाई एक्सिस के अलोंग लगाया था, लेकिन आपको जो रिस्पॉन्स मिला वो किसके अलोंग मिला, rate of change of angular momentum हमें z एक्सिस के अबाउट मिल रहा है। दैट मींस z जो एक्सिस है उसके अबाउट हमें एक रिएक्शन मिलने वाला है और उसका मैग्नीट्यूड अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो उसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, तो जो टॉर्क या कपल हमें z एक्सिस के अबाउट मिलेगा it will be डेल्टा टी, और यहाँ पर I omega delta theta by delta T, ये जो टर्म है this is nothing but your omega P. तो जो gyroscopic couple आपका निकल के आ रहा है उसका मैग्नीट्यूड हो गया आई ओमेगा ओमेगा पी। जैसा कि हमने शुरुआत में देखा था कि अगर हम एंगुलर वेलोसिटी में चेंज कर रहे हैं तो सिस्टम में चेंज इन एंगुलर मोमेंटम होगा और चेंज इन एंगुलर मोमेंटम की वजह से आपको एक रिएक्टिंग कपल मिलने वाला है जिसका मैग्नीट्यूड आई ओमेगा और ओमेगा पी हो गया। I hope at this point आपको इतना समझ में आ गया कि एंगुलर वेलोसिटी का वेक्टर कैसे ड्रॉ करते हैं और अगर हमें gyroscopic couple का मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना है तो वो कितना होगा और gyroscopic couple सिस्टम में एग्जिस्ट क्यों कर रहा है। मैं फिर से जस्ट एक ब्रीफ करता हूं कि आपकी एंगुलर वेलोसिटी पहले सिर्फ एक्स डायरेक्शन में थी, जब आपने इस पूरे सिस्टम को रोटेट किया तो एंगुलर वेलोसिटी में चेंज हुआ, बट चेंज उसके मैग्नीट्यूड में नहीं हुआ, उसके कंपोनेंट की वजह से चेंज आ गया। जैसे ही आपने एक्सिस को रोटेट किया तो एक्सिस को रोटेट करने से एक्स के अलोंग भी एंगुलर वेलोसिटी में चेंज हुआ और जेड के अलोंग भी चेंज हुआ, लेकिन बहुत छोटे एंगल के लिए एक्स के अलोंग जो चेंज हुआ वो नेग्लिजिबल था, बट जेड के अलोंग पहले कुछ था ही नहीं, तो जेड के अलोंग हमें एक चेंज इन एंगुलर मोमेंटम मिला and because of the Newton's third law there will be a reacting torque जो मुझे फाइनली जेड के अबाउट मिल रहा है और उसका मैग्नीट्यूड होगा आई ओमेगा ओमेगा पी। अब जो चीज बच रही है वो है आपको इसकी डायरेक्शन कैलकुलेट करना। इसके बाद सिक्वेंशियली हम अब इसकी डायरेक्शन कैलकुलेट करेंगे।